जमशेदपुर के निर्दलीय विधायक Saryu Rai ने लोकसभा धनबाद बीजेपी प्रत्याशी ढुल्लू महतो पर पहले भी कई आरोप लगाए, मगर अब उनके बेटे के नाम पर करोड़ों की जमीन का आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि मेरा कोई मन नहीं कि धनबाद से चुनाव लड़ूं, मगर धनबाद की जनता मुझे पुकार रही है और अगर चुनाव लड़ा तो 100% जीत होगी। विधायक Saryu Rai से खास बातचीत की इंद्रजीत सिंह ने।
लोकसभा चुनाव की नज़दीकियां ज्यों ज्यों बढ़ रही है, झारखंड में राजनीतिक सरगर्मी भी उसी तरीके से बढ़ता जा रहा है। तो हम बात कर ले धनबाद लोकसभा सीट की, वो अहम बताया जा रहा है कारण कि वहाँ से बीजेपी के प्रत्याशी ढुल्लू महतो जब से अपना कदम रखे हैं तब से वो सीट काफ़ी गर्म होता जा रहा है। हमारे साथ विधायक जी हैं, Saryu Rai जी हैं, उनसे हम जानने का प्रयास करेंगे वो खास क्यों बनता जा रहा है और आपका इंटरेस्ट लोकसभा चुनाव धनबाद पे क्यों है। सर, क्यों धनबाद की ओर आपका ध्यान ज़्यादा है?
नहीं, धनबाद में और धनबाद ही नहीं, धनबाद बोकारो जो भी दामोदर नद का क्षेत्र है उसमें तो मैं 2004 से काम कर रहा हूँ। गंदा था दामोदर 2004 में, उसमें केवल छाई और राख बहती थी। आज पंचानवे प्रतिशत से अधिक साफ हो गया है, लोग पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये गंदगी वहाँ साफ किया हम लोगों ने। राजनीति में भी वहाँ गंदगी ना पसरे, ये सबको कोशिश करनी चाहिए। तो मेरे जो संबंध रहे हैं वहाँ के, उसके मुताबिक एक कृष्णा अग्रवाल मारवाड़ी सम्मेलन के अध्यक्ष हैं, उन्होंने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष माननीय बाबूलाल जी मरांडी को लिख दिया कि आपने सही उम्मीदवार नहीं दिया है यहाँ। उनके लिखने के चार घंटे के भीतर वो उम्मीदवार ने फ़ोन करके उनको काफ़ी भला बुरा कहा कि आपने लिखा क्यों ऐसा। ये खबर मुझे मिली तो मुझे लगा कि मुझे जाना चाहिए वहाँ और उसके पीठ पर खड़ा रहना चाहिए। मैं वहाँ गया। मेरे जाने का नतीजा ये हुआ कि जैसे कहावत है कि करेला, एक तो करेला दूसरे नीम चढ़ा। तो मैंने कृष्णा अग्रवाल के पक्ष में वहाँ बात की तो अगले दिन एक वहाँ के बड़े क्रिमिनल हैं प्रिंस खान, जो दुबई में रह रहे हैं, वहाँ से व्हाट्सएप कॉल से, फेस टाइम कॉल से वो लोगों से रंगदारी लेते हैं, जो नहीं देता उसको गोली मरवा देते हैं। तो उनका एक ऑडियो जारी हुआ, मुझको भी धमकाते हुए, कृष्णा अग्रवाल को भी धमकाते हुए कि मैं राजनीति की नहीं रक्त की रोटी सेकता हूँ, कई कई चीज़ था। तब मुझे लगा कि भाई ये तो पानी नाक के ऊपर चढ़ने लगा है, मुझे बताना चाहिए धनबाद के लोगों को और भाजपा को भी बताना चाहिए कि धनबाद में इस तरह की गंदगी पसरेगी और जिस तरह से एक चिट्ठी लिखने के कारण वहाँ के अभी तत्कालीन विधायक हैं यहाँ वहाँ बागमारा में, वो एक कृष्णा अग्रवाल नाम के मारवाड़ी सम्मेलन के अध्यक्ष को धमकाते हैं, सब करते हैं। ये रहा तो धनबाद की स्थिति बहुत बदतर हो जाएगी। अब मैंने इन सब बातों को कहा तो चुनाव का समय है, लोगों को लगा कि मैं चुनाव लड़ना चाहता हूँ, या बहुत लोगों को लगा कि मैं यहाँ से चुनाव लड़ूँ क्योंकि मैं सामना करूँ इन परिस्थितियों का, जनता तैयार है। मैं दो बार गया भी वहाँ और सब लोग अभी भी रोज़ कहते हैं घोषणा करिए, जल्दी घोषणा करिए। मैंने सबों से यही कहा है कि देखिए, मैं जमशेदपुर में हूँ और जमशेदपुर में 2019 में जब यहाँ से विधायक बना तब यहाँ भी वही परिस्थिति थी और यहाँ की जनता का मेरे ऊपर भारी ऋण है, कर्ज है, मैं उसको चुका रहा हूँ, बहुत चुकाया है, अभी भी चुकाना बाकी है। इसलिए मेरी चुनाव के दृष्टि से पहली प्राथमिकता जमशेदपुर पूर्वी का विधानसभा क्षेत्र है। मगर यदि लगेगा कि कोई बिल्ली के गले में घंटी बांधने के लिए धनबाद में नहीं तैयार है तो मुझे धनबाद में चुनाव लड़ने से भी एतराज़ नहीं होगा। अभी भी मुझे कई जगह जाना है, लोगों से लोग कहते हैं तो मैं कहता हूं कि मैं, मैं और लोगों से सलाह लूँगा। मेरी मेरा कोई विरोध भारतीय जनता पार्टी से नहीं है वहाँ। भारतीय
ढुल्लू महतो से क्या विरोध है? आपने आरोप लगाया, मुकदमे की बात की।
अब देखिए, वहाँ मैंने जब इन बातों को उठाया तो जो प्रभारी हैं भारतीय जनता पार्टी के झारखंड में, वो मुझ पर ही बरस पड़े। मुझे कहा कि वो अपना ज्ञान अपने पास रखें और आ, मैं तो ऐसा हूँ कि मैं था जब अध्यक्ष वहाँ हाँ यूपी बीजेपी का, तो मैं तो अफसरों को माँ बहन कर देता था। तो ये लगा कि भाई इतना ताव क्यों खा रहे हैं ये लोग। और ज्ञान तो कहते हैं ज्ञान बांटने से बढ़ता है, और ज्ञान कहीं से मिले ज्ञान को तो लेना चाहिए अगर कोई आदमी ज्ञान की अपेक्षा करता है। तो मैंने पहले भी कुछ चीज़ों को सामने रखा था और आज सबूत के साथ मैंने ये बताया है कि ढुल्लू महतो जी के सुपुत्र प्रशांत कुमार हैं, 2022 में 20 साल की आयु थी और उन्होंने दो करोड़ छः लाख की ज़मीन खरीदी है, जो चेक से जिसका पेमेंट हुआ है आईसीआईसीआई बैंक से। तीन बड़े बड़े भूखंड खरीदा है उन्होंने और बताया है कि उन्होंने कि वो व्यवसाय करते हैं। अब 20 वर्ष के उम्र में बड़े व्यवसायी हो गए तो उनका इनकम टैक्स रिटर्न होगा, टैक्सेबल इनकम कितना होता होता होगा होगा ये सब उनको सामने आके बता देना चाहिए। मुझे तो किसी ने फ़ोन करके बताया कि साहब उनका 2022 में टैक्सेबल इनकम केवल 6 लाख था तो ये दो करोड़ रुपए की संपत्ति खरीदी गई, ये दो करोड़ तो सरकारी वैल्यूएशन के आधार पर है। धनबाद में, धनबाद अंचल में जो मार्केट रेट है ज़मीन का, उस पर जाएंगे तो कम से कम बीस करोड़ रुपए की ये संपत्ति है। तो इसलिए मैंने उठाया है और बताया है कि भाजपा के लोग हैं, अगर मेरे पास कहीं कुछ ज्ञान है तो थोड़ा उस ज्ञान पर विचार कर लें और वो तय करें कि कैसी परिस्थिति धनबाद में बनानी है। मेरा मेरी यही रुचि धनबाद में है। मेरी पहली प्राथमिकता जमशेदपुर पूर्वी क्षेत्र है, मगर धनबाद के क्षेत्र को लोग को लगेगा, वहाँ के लोगों को, कि मैं ही उनको उबार सकता हूँ, क्योंकि दहशत का माहौल है धनबाद इलाके में, तो दहशत से मैं ही उबार सकता हूँ, तो मुझे वहाँ कदम रखने में कोई गुरेज नहीं है। यही स्थिति है, मगर मैंने कोई अंतिम निर्णय नहीं लिया है। मैं खास करके शहरी क्षेत्रों में मेरा संपर्क रहा है, वहाँ किया है, और ग्रामीण क्षेत्र में भी दामोदर बचाओ आंदोलन के दौरान जो लोग हमसे मिले हैं, मैं उनसे भी विमर्श कर रहा हूँ।
सर, आपका जनाधार धनबाद में है, तो अगर लड़ते भी हैं तो कैसे लड़ेंगे? किसी पार्टी से लड़ेंगे, निर्दलीय लड़ेंगे, कैसे लड़ेंगे?
नहीं, देखिए, मैंने प्रयास किया, सभी पार्टियों से बात किया और मैंने कहा कि आप धनबाद की सीट पर मेरा समर्थन कर दीजिए। कांग्रेस बड़ी पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी, उसे खाते की सीट है। जेएमएम को, आरजेडी को, मासस को, इनको कहीं कोई एतराज़ नहीं है, मगर ये सीट है कांग्रेस की। उनके अध्यक्ष से, विधायक दल के नेता से बात हुई। अब उन्होंने ऐसा कुछ तो नहीं कहा जो मेरे खिलाफ में हो, मगर उनका मन है कि वो अपना उम्मीदवार वहाँ दें। तो मैंने यही कहा है कि अगर आप ऐसा उम्मीदवार देते हैं जो वहाँ बिल्ली के गले में घंटी बांध सकता है, मजबूत है, तो ज़रूर दे दीजिए। आपको लगता है कि नहीं, जितने उम्मीदवार आपके पास हैं मैं उनसे बेहतर हूँ, तो आप उम्मीदवार मत दीजिए, मुझे चुनाव लड़ने दीजिए, ये कर लीजिए। ये सारी बातें हुई हैं और बातें खुलकर हुई हैं, इसलिए कहीं किसी को इसमें छुपाने या राजनीतिक भाषा बोलने की ज़रूरत भी नहीं है। और जिस तरह से मेरे पास वहाँ के लोगों से फ़ोन आ रहे हैं, अब तो ग्रामीण इलाकों से भी आने लगे हैं, उससे तो लगता है कि मैं खड़ा हो जाऊंगा तो मैं चुनाव ज़रूर जीतूंगा। कांग्रेस मेरे खिलाफ उम्मीदवार नहीं खड़ा करेगी तो मैं ज़्यादा वोट से जीतूंगा, और वो खड़ा करेंगे तो मैं कम वोट से जीतूंगा। मेरा ये आकलन है। फिर भी अभी भी
राजनीति में रुचि रखने वाले कुछ लोगों का मानना है कि Saryu Rai जी बीजेपी को आड़े हाथ इसीलिए ले रहे धनबाद में ताकि गठबंधन उनको वहां से प्रत्याशी बना दे। क्या कहेंगे आप?
नहीं, मेरा कहाँ है, बीजेपी के प्रभारी ने भी कहा कि मेरी बीजेपी के किसी नेता ने मुझसे बात नहीं किया है, मैंने भी उनसे कहा है कि मैंने बात नहीं किया है। और गठबंधन का प्रत्याशी बनने के लिए तो मैंने बता दिया, कांग्रेस के ऊपर है, मैं गठबंधन का प्रत्याशी क्या होऊंगा, मेरी हम लोगों का भारतीय जनतंत्र मोर्चा है।
से चुनाव लड़ेंगे। विधानसभा में तीस पैंतीस सीटों पर लड़ने वाले हैं हम लोग, तो हम लोगों की तो अब एक पार्टी है, तो उस पार्टी से भी चुनाव लड़ सकते हैं, ऐसा नहीं है। कांग्रेस उम्मीदवार नहीं देगी, समर्थन करेगी तो ठीक है, मैं कोई उनका उम्मीदवार बनूं ये लालसा नहीं है, मैं किसी पार्टी में जाके चुनाव लड़ूं ये भी लालसा नहीं है। जो बातें साफ हैं, धनबाद के लोगों का सेंटिमेंट है, मैं चाहता हूं कि उनके भीतर जो भय आतंक पसर रहा है वो आतंक दूर होना चाहिए।
कब तक घोषणा करेंगे सर वहाँ चुनाव लड़ने के लिए?
मैं एक बार जाऊंगा बोकारो, धनबाद, चंदन क्यारी, निरसा के ग्रामीण इलाके हैं, सिंदरी का ग्रामीण इलाका है, वहाँ के लोग जिन जिनके फ़ोन मेरे पास आ रहे हैं मैं उनसे बात करूँगा, समझूँगा और उसके बाद ही मैं कोई ऐलान करूँगा। न तो मैं उतावला हूँ वहाँ से चुनाव लड़ने के लिए, न मैं परहेज रखता हूँ वहाँ से चुनाव लड़ने के लिए, मगर जमशेदपुर मेरी पहली पसंद है, यहाँ के लोगों की भावना है, उसकी भी कदर हमको करनी होगी। तो मैं देख लूँगा ठोक ठेठा के, तभी मैं कोई डिसीजन लूँगा।
ये हमारे साथ जमशेदपुर के निर्दलीय विधायक Saryu Rai जी थे, जो साफ तौर पे बताते हैं कि ज़रूरत पड़ी तो धनबाद के सीट पे चुनाव लड़ेंगे और गठबंधन से चुनाव लड़ने की जो बातें हैं उससे बिल्कुल इनकार करते हैं। उनका साफ तौर पे कहना है कि हमारी अपनी पार्टी है, ज़रूरत पड़ी तो अपनी पार्टी से चुनाव लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी। अपने सहयोगी नवीन प्रधान के साथ इंद्रजीत सिंह, Samachar Plus, जमशेदपुर।